हेलो दोस्तों, आप सब देख ही रहे हैं कि गर्मी तो धीरे धीरे बढ़ती ही जा रही है, लेकिन ऐसी बढ़ती हुई गर्मी में अगर घर की बनी हुई shikanji मिल जाए तो वो भी बिल्कुल फ्रेश और ठंडी। तो shikanji बनाने से पहले हम घर का shikanji masala रेडी कर लेंगे और इस मसाले में हम वही सारी चीज़ें ऐड करने वाले हैं जो हमारे घर पे आसानी से अवेलेबल होती हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। और चलिए हम मसाला बनाना रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने पैन में दो टेबल स्पून जीरा डाला। जीरे को मैंने एक से दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट कर दिया बिल्कुल लो फ्लेम में। इसके बाद मैंने जितना जीरा लिया था उसका आधा सौंफ डाला, मतलब वन टेबल स्पून। और साथ में ही मैंने तीन काली मिर्च, खड़ी काली मिर्च मैंने ली है, दो हरी इलायची, दो लौंग और दो से तीन मिनट के लिए मैंने सारी चीज़ों को ड्राई रोस्ट कर लिया। इसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ पाउडर मसाले ऐड किए, जैसे वन फोर्थ टी स्पून सौंठ, हाफ टेबल स्पून आमचूर powder, half tablespoon chaat masala, half teaspoon Kashmiri लाल मिर्च, हाफ टी स्पून गरम मसाला, वन टेबल स्पून काला नमक, हाफ टेबल स्पून नमक, वन टेबल स्पून mint powder. अगर आपके पास Mint पाउडर अवेलेबल ना हो तो आप shikanji में फ्रेश Mint भी ऐड कर सकते हैं। One and half tablespoon citric acid, one fourth cup से थोड़ा सा कम शुगर। सारी चीज़ों को मैंने मिक्सी में ब्लेंड करके पाउडर बना लिया। अब मैंने यहाँ पे फ्रेश Mint और कोरिएंडर कट करके लिया है और इसमें थोड़ा सा नींबू का रस ऐड कर लिया। अब मैंने यहाँ पे ऐड किया दो ग्लास चिल्ड वाटर और एक टेबलस्पून shikanji masala और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके मैंने छान लिया और हमारा होममेड shikanji बनकर रेडी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।